ये दो दिन का जो सम्मेलन आयोजित किया नीडेफ और सीआरडी gorakhpur ने यहाँ भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान में, जिसका विषय था कि किसानों की आमदनी सतत कैसी बढ़ाई जाए। और उसमें आ, बहुत सारे करीब दस इंस्टीट्यूट के ICAR इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर्स ने भाग लिया। करीब आ, बहुत सारे व्हाट्स फार्मर्स ने भाग लिया और प्राइवेट रिप्रेजेंटेटिव प्राइवेट कंपनीज के भी आए, जिन्होंने चार सेशन में पहला सेशन था कि इनाग्रल सेशन था हुआ। इनाग्रल के बाद जो है हम लोगों ने डिस्कस किया सीरियल प्रोडक्शन, खाद्यान्न का उत्पादन कैसे होगा। दूसरे में पल्सेस के बारे में डिस्कस हुआ कि पल्सेस की सिचुएशन कैसी है। तीसरे में वेजिटेबल्स का हुआ और चौथे में वो कंक्लूडिंग सेशन था। अब हम थोड़ा डिटेल बताना चाहेंगे कि आ, सीरियल वाले में क्या हुआ। सीरियल वाले में ये हुआ कि देखिए, उत्तर प्रदेश ने आशातीत प्रगति की है सीरियल के प्रोडक्शन में। जब हम सीरियल कहते हैं तो उसमें गेहूं आता है, चावल आता है, मक्का आता है और मिलेट्स आता है। तो ये सब में आप पाएंगे कि गेहूं के बारे में, गेहूं में के पैदावार में आ, उत्तर प्रदेश सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ा इस प्रोडक्शन सेंटर हो गया है। चावल के बारे में प्रोडक्शन यहाँ से सेकंड लार्जेस्ट हो गया है। शुगर केन के बारे में लार्जेस्ट प्रोडक्शन है, मिल्क में लार्जेस्ट प्रोडक्शन है। कमी कहाँ रह गई है, वो है पल्सेस में, मतलब दलहनी फसलों में और तिलहनी फसलों में। <coughs> दलहनी फसलों में जितना हमारा रिक्वायरमेंट है, करीब चार मिलियन टन, चालीस लाख टन का रिक्वायरमेंट है और हम पैदा कर रहे हैं छब्बीस लाख टन। तो करीब चौदह लाख टन का जो शॉर्टेज है वो हम लोगों ने स्ट्रेटजी बनाया है कि कैसे उसको पूरा करेंगे। फिर हम लोगों ने डिस्कस किया वेजिटेबल्स के बारे में। वेजिटेबल्स और फ्रूट्स दोनों इस स्टेट में खूब अच्छे से पैदा हो रहे हैं। जो सबसिस्टेंस रिक्वायरमेंट है करीब 400 ग्राम वेजिटेबल और फ्रूट्स की पर डे पर कैपिटा, वो उससे बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहे हैं और इसलिए हम इसको एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। लेकिन इसमें बहुत और स्कोप है कि हम और एक्सपोर्ट बढ़ा सकते हैं, इसको और डाइवर्सिफाई कर सकते हैं, क्वालिटी इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये चीज़ जैसे जैसे मैंगो यहाँ का, आम यहाँ का बहुत बड़ा एसेट है और मैंगो का एक्सपोर्ट कैसे हम बढ़ाएं, कैसे और उच्च उत्पादन तकनीकी वो करें, कैसे क्लस्टर बनाएं, वेजिटेबल का कैसे क्लस्टर बनाएं, कैसे उसको हम एक्सपोर्ट करें, ये सब जो है उन्होंने डिस्कस किया कि इन सब चीज़ों के करने के बाद जो है किसानों में प्रॉस्पेरिटी जो कहते हैं, खुशहाली आएगी, आमदनी बढ़ेगी। आ, स्टेट डिपार्टमेंट से आ, उन हॉर्टिकल्चर के निदेशक महोदय आए थे। उन्होंने किसानों से कहा कि अगर आपको हज़ार में इनकम चाहिए तो आप तो गेहूं चावल का करिए, और अगर आपको लाख में इनकम चाहिए तो आप जो है खाद्य औद्यानिकी फसलों का उत्पादन करिए। ये देख के हमारे किसान भाई जो लोग आए थे बड़े उत्साहित हैं। और एक हम लोगों के वहाँ नई पद्धति आई है संरक्षित खेती। तो संरक्षित खेती का सबको ज्ञान भी दिया गया और एक बुक भी दिया गया, और उम्मीद है कि संरक्षित खेती बड़े तौर पे यहाँ शुरू कर की जाएगी, जिसकी वजह से वेजिटेबल्स फ्रूट्स का एक्सपोर्ट और ज़्यादा बढ़ेगा और हमारे फार्मर्स की इनकम बढ़ेगी। सबसे लास्ट में मैं कहना चाहूँगा कि ये आयोजन भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान में किया और गन्ने का उत्पादन, गन्ने के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है, चीनी के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है, और जो शुगर, शुगर केन से, गन्ने से इथेनॉल बनता है उसमें भी पहला स्थान है। अभी क्या हो रहा, हम लोगों ने एनालिसिस किया है जिसमें अगर गन्ने से चीनी पैदा करते हैं तो आ, एक क्विंटल गन्ने से पैंतीस सौ रुपये का फ़ायदा होता है, और गन्ने से अगर इथेनॉल का उत्पादन करते हैं तो पाँच एक, एक टन गन्ने से पाँच हज़ार रुपये का फ़ायदा होगा। तो ये प्रॉफिटेबिलिटी का, का रेंज है। तो इथेनॉल उत्पादन करने में जो पेट्रोलियम के साथ ब्लेंड कर सकते हैं, अभी तक गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव था या गोल था दस परसेंट तक मिलाना, वो हम लोग 9.8 परसेंट तक पहुंच चुके हैं 2022 में। 2025 तक इसको 20 परसेंट करना है। तो अगले तीन साल में बहुत बड़ी चुनौती है कि हम गन्ने से चीनी पैदा न करके गन्ने से डायरेक्टली अल्कोहल बनाएं, या चीनी कम बनाएं अल्कोहल ज़्यादा बनाएं, तो उससे देश का फ़ायदा होगा, किसानों का फ़ायदा होगा, और आ, सबसे बड़ा फ़ायदा होगा कि हमारा जो पेट्रोलियम का इंपोर्ट का बिल है वो कम होगा। तो ओवरऑल ये बहुत बहुत बड़ा, बहुत सक्सेसफुल सेमिनार रहा।
और आशातीत सफलता मिली हम लोगों को अपने किसान भाइयों को बताने में कि क्या-क्या क्या-क्या नई तकनीकी आई है। और एक सबसे बड़ा जो उद्देश्य इस कॉन्फ्रेंस का था, रीजनल कॉन्फ्रेंस का, कि वैज्ञानिकों और किसानों का सीधा संवाद हो। तो उस सीधे संवाद में जो कुछ हमारे किसान भाइयों के जो शंकाएं थी या उनको कुछ और जानकारी चाहिए थी, तो हमारे वैज्ञानिकों ने उसका समाधान किया। और सबसे बड़ी चीज़ थी कि ICAR इंस्टीट्यूट के 10 इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर्स ने, आईआरआई के डायरेक्टर ने, गेहूं अनुसंधान के डायरेक्टर ने, मक्का अनुसंधान के डायरेक्टर, बीज अनुसंधान के डायरेक्टर, गन्ना अनुसंधान के डायरेक्टर यहाँ पर थे, सब्जी अनुसंधान के, के डायरेक्टर थे, CISH जो फलों के डायरेक्टर थे वो थे। सारे लोग ये थे यहाँ पर। वो ये शो करता है कि हमारे वैज्ञानिक जो ICAR में हैं वो सारे इस निरंतर प्रयास कर रहे हैं कि हमारे तकनीकी किसानों तक जाए और उसका फ़ायदा उनको मिले, जिससे उनमें प्रॉस्पेरिटी आए।